Hello everyone, Jaspreet this side, welcome back to my channel more than Tadka with Jazzy. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी। हाँ जी, बिहार का यम्मी टेस्टी सबसे ज़्यादा फेमस चिकन लेके आई हूँ मैं आपके लिए। जी हाँ, बिल्कुल सही समझे हैं, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए चंपारण चिकन की रेसिपी। वैसे तो मोस्टली वहाँ पर चंपारण मटन बनाया जाता है, बट आज मैं आपको सिखाऊंगी चंपारण चिकन बनाना। तो याद है ये वही वाला चिकन है जो लालू जी के घर पे राहुल जी ने बनाया था। जी हाँ, तो चलिए रेडी हो जाइए मेरे साथ बनाने के लिए चंपारण चिकन। चंपारण चिकन बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए चंपारण मसाला, जो कि हम बनाएंगे कुछ खड़े मसालों से, जिसमें मैंने लिया है यहाँ पर धनिया साबुत, थोड़ी जावित्री, दो मोटी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, जीरा, काली मिर्च, शाही जीरा, थोड़ी दालचीनी और थोड़ी सी सौंफ। इसके साथ ही साथ हमें एक टेबल स्पून चाहिए खसखस यानी पोस्ता दाना। तो चलिए इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हम बनाएंगे चंपारण मसाला। तो हमने एक पैन को गर्म कर लेना है और मीडियम फ्लेम पर इन सभी मसालों को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना है। ध्यान रखें हम खसखस अभी नहीं मिलाएंगे, बाकी सभी मसालों को हम ड्राई रोस्ट करेंगे और जब ये सभी मसाले अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएंगे तो हम इसमें खसखस को मिलाएंगे। इसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक फूल चक्री, जिसे हम स्टार अनिस भी कहते हैं। तो चलिए वो भी हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालिए, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये चंपारण मसाला जो है ना, ये ऑलरेडी ऑनलाइन भी आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप चाहें तो आप वहाँ से भी मंगा सकते हैं। तो इन सभी मसालों को हम अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे और लास्ट में हम यहाँ पर जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी इन मसालों से तो हम यहाँ पर ऐड करेंगे खसखस को। खसखस को हम ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनेंगे, बस इसको एक दो मिनट के लिए अच्छे से गर्म करेंगे और बस हमारा मसाला तैयार है। लास्ट में हम यहाँ पर डालेंगे एक आखिरी इंग्रेडिएंट, वो की है तेज पत्ता यानी बे लीफ, उसको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और ऐड करके हम फ्लेम को करेंगे ऑफ और इस सारे मसाले का हम एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर ले लिया है वन के जी चिकन, जिसको हमने अच्छे से वॉश करके साफ़ कर लिया है। और अब हम इसको जो बड़े-बड़े पीसेस हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं लेग के पीसेस हैं, ब्रेस्ट के पीसेस हैं, इन सभी पीसेस को हम जो है कट लगा लेंगे, जिससे कि हमारे जो मैरिनेशन है उसका जो फ्लेवर है वो चिकन के अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं इसका मैरिनेशन, जिसके लिए हमने यहाँ पर ली है दो टेबल स्पून अदरक लहसुन हरी मिर्च की पेस्ट, वो हमने यहाँ पर डाल दिया है इसमें। और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर ले रहे हैं four table spoon mustard oil, जो कि इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। इसको हमने जला के अच्छे से गर्म करके इसका जो झांस थी उसको निकाल दिया है। तो गर्म करके ठंडा करके हमने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल किया है। इसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर लिए हैं चार बड़े प्याज, जिनको हमने बारीक चॉप कर लिया है। चार बड़े प्याज, तकरीबन ये वेट में आधा किलो प्याज थे, इसको हमने चॉप कर लिया है, वो भी हम यहाँ पर इसमें डाल देंगे।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप दही, यानी ये फोर टेबल स्पून दही है तो उसको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे अदरक के कुछ लच्छे, बारीक पतले लंबे अदरक काट के हमने यहाँ पर डाल दिए हैं। और इसके साथ ही साथ अब बारी है हमारे यहाँ पे ड्राई स्पाइसेस ऐड करने की, ड्राई मसाले। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे दो टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे नमक, जो कि टेस्ट के हिसाब से आप अपने डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर डेढ़ टेबल स्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून हम यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्च, तीखी लाल मिर्च का पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया है मीट मसाला। आप किसी भी ब्रांड का मीट मसाला ले सकते हैं। तो मीट मसाले को हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। वन टेबल स्पून हम यहाँ पर डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे कि कलर बहुत ही बेहतरीन आएगा। इसके साथ ही साथ अब मैं दो टेबल स्पून यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ जो हमने चंपारण मसाला बनाया था उसका। तो दो टेबल स्पून भर के हम यहाँ पर चंपारण मसाला डाल रहे हैं। और अब इस सभी मिक्सचर को, यानी सारी मैरिनेशन को हम हाथों से चिकन के पीसेस पर रब करके अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे कि पूरे चिकन में ये फ्लेवर्स अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो चलिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए हमने इस सारे मसालों को चिकन के साथ अच्छे से रब करके कर लिया है, अच्छे से मिक्स। तो हमारा सारा चिकन मिक्स होके देखिए अच्छे से तैयार हो गया है। और अब बारी है इसको आगे के प्रोसेस पे ले जाने की। तो हमने यहाँ फ्लेम पर चढ़ा दिया है एक कूकर। आप कोई भी भारे तले का बर्तन ले सकते हैं जिस पे आप इसको दम लगा सकें। तो मैंने यहाँ पर कूकर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। तो मस्टर्ड ऑयल का ही इस्तेमाल करें इसमें, क्योंकि बिहारी खाना जो है ना वो मस्टर्ड ऑयल के बिना अधूरा है। तो हम यहाँ पर ले रहे हैं टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल, ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने चिकन के मैरिनेशन में भी अच्छा खासा ऑयल डाला है। और अब इस ऑयल को हम पहले होने देंगे गर्म और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारा एक इंग्रेडिएंट, जिससे कि इसका बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर और कलर आएगा। तो जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, हम यहाँ पर डालेंगे दो तेज़ पत्ते, यानी कि बे लीव्स, उसको हम यहाँ पर डालेंगे और इसको हल्का सा अच्छे से चटकने देंगे। और उसके बाद हम फटाफट से यहाँ पर डालेंगे एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक टेबल स्पून कसूरी मेथी। और गर्म तेल में डालते ही ये जले नहीं, इसके लिए हम फटाफट से यहाँ पर डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून पानी, जिससे कि ये मसाला हमारा बिल्कुल जले नहीं और ऑयल में अपने फ्लेवर्स और कलर बहुत अच्छे से छोड़ दे। तो देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है ऑयल में, आप देख सकते हैं। तो बस इतनी सी ही तैयारी करनी है इसकी। अब हमारा जो ऑयल था वो बिल्कुल रेडी है। तो अब जो मैरिनेट किया हुआ चिकन था उसको हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ पूरा चिकन हम यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे, बट उसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डाल रहे हैं दो खड़े लहसुन की गाठियाँ। तो हम बिल्कुल खड़ा डाल देंगे क्योंकि बिहार में इस तरह से लहसुन जब वो चिकन की ग्रेवी में लहसुन पकता है ना तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है और वो बहुत ही फ्लेवरफुल होता है। तो मैं यहाँ पर दो डाल रही हूँ, आप ज़्यादा टेस्ट चाहें तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है आप किस हिसाब से उसको पसंद करते हैं। तो अब जो मैरिनेटेड चिकन था उसको हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे और पूरा चिकन हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको बिल्कुल भी भूनना नहीं है, कोई देर नहीं लगनी, कोई कुछ नहीं लगना। तो चलिए हम फटाफट से पहले सारा चिकन यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
तो देखिए हमने सारा चिकन यहाँ पे ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम इसको अच्छे से एक बार कर लेंगे मिक्स, ताकि जो नीचे जो ऑयल में जो हमने स्पाइसेस डाले हैं वो पूरे चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो बस एक बार हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच खड़ी लाल मिर्चें और मिर्च डालने के बाद भी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम इसका करेंगे आगे का प्रोसेस। बस उससे पहले मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि मेरी पूरी किचन में इतना अच्छा अरोमा, मसालों की इतनी अच्छी सी खुशबू फैली हुई है ना कि दिल कर रहा है अभी इसको खा लें। तो अब बारी है इसको पानी डाल के पकाने की। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कप पानी। थोड़ा सा पानी मुझे कम लग रहा है तो मैं यहाँ पर तकरीबन आधा कप पानी और ऐड करूँगी। तो टोटल हमने यहाँ पर डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है, घर वाला जो चाय वाला नॉर्मल कप होता है। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अब बारी है इसको दम लगाने की। तो चलिए हम फटाफट से इसको दम पे रख देते हैं। तो उसके लिए हम लेंगे आटा, यानी गूंधा हुआ आटा, और उसकी हम एक लंबी लोई बना लेंगे और उसको कूकर के या पतीले या जिस भी भगोने में आप इसको बना रहे हैं उसके चारों तरफ लगा देंगे। आप चाहें तो आप सिल्वर फॉइल से भी इसको दम लगा सकते हैं, बट आटे से लगाएं तो बहुत ही अच्छे से इसको दम लगता है और ये बहुत ही जल्दी फटाफट से कुक भी हो जाता है। तो इस तरह से हम आटे की पतली लोई बना लेंगे और लोई बनाकर हम इसको चारों तरफ कूकर के जो कूकर का मुंह है उस पर हम चारों तरफ से लगा देंगे। तो देखिए ये हाफ डन हो चुका है और बाकी के आटे की लोई बनाकर भी हम इसको दूसरे साइड पर भी लगा लेंगे। तो देखिए हमने बहुत अच्छे से चारों तरफ पे कूकर पे आटा लगा लिया है और अब बारी है इसको दम पे रखने की। तो इसको दम लगाने के लिए हमने एक कूकर के बराबर की ही एक प्लेट या कोई भी बर्तन या कोई भी ढक्कन आप ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने उसे उल्टा करके इसको दबा दिया है अच्छे से, ताकि आटा दोनों साइड से अच्छे से कूकर के मुहाने पर और प्लेट में अच्छे से चिपक जाए, जिससे कि इसकी स्टीम बिल्कुल भी बाहर ना आए। दम लगाकर हम इसे पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। ध्यान रखिएगा फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा, वरना इसका पानी सूख जाएगा और ये जल जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे तकरीबन 25 से 30 मिनट तक। मिनिमम 25 मिनट तो आपको इसमें रखना ही रखना है। तो चलिए इसको काफ़ी देर हो गई है पकते हुए, तो हमें तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं इसको यहाँ पर पकते हुए। तो चलिए इसे खोल लेते हैं। खोलने के लिए एकदम से हाथों से प्लेट को मत उठाइएगा, पहले चाकू की हेल्प से चारों तरफ से आटा आटे को छुड़ा लीजिएगा, जिससे कि इसकी जो भाप है वो हल्की फुल्की निकल जाए। तो देखते हैं खोल के क्या पोजीशन है इसकी। तो आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस लग रहा है, कितना अच्छा सा कलर आया है ना। और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये पका है या नहीं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी ग्रेवी बन के तैयार हो गई है और ये डन हो चुका होगा, पक चुका होगा। मैं आपको चेक कराती हूँ एक पीस कि ये पका है या नहीं। ओह, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है इसमें से। तो चलिए हम फटाफट इसको चेक कर लेते हैं।
तो देखिए, मैं आपको यहाँ पर भी एक बड़ा सा पीस उठा के दिखाती हूँ कि ये ईज़िली गल चुका है या नहीं। तो चलिए एक फोक की हेल्प से इसे हम चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से ये गल चुका है, बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है इसका, बट अभी काम बाकी है दोस्तों। तो चलिए अब बारी है इसमें एक स्मोकी सा फ्लेवर देने की, क्योंकि ये मोस्टली बनता है मिट्टी के घड़े में और उस पे तंदूर में, यानी कि कोयले पे बनाया जाता है, जिससे कि इसमें एक बहुत ही अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आता है। बट हम यहाँ पर अपने पास से इसमें एक स्मोकी फ्लेवर देंगे, क्योंकि हम तो इसे चूल्हे पे बना रहे हैं। तो चलिए फटाफट से हम लेंगे यहाँ पर एक कोयला और कोयले को गैस पे अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर ले लिया है मिट्टी का एक दिया, यानी जो दीपावली में हम दिए यूज़ करते हैं वो मिट्टी के दिए के साथ हम इसको कोयले पे गर्म करेंगे। तो हमने यहाँ पर ले ली है एक कटोरी, जिससे कि गर्म दिया हमने यहाँ पर रखा है, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा मिट्टी का फ्लेवर आएगा। कटोरी में हमने डाल दिया है गरम दिया और उसमें हमने गरम गरम कोयला डाल दिया है। और अब इस कटोरी को हम डाल देंगे अपनी जो हमने सब्ज़ी तैयार की है, यानी चिकन तैयार किया है उसमें। अगर आपके पास मिट्टी का दिया नहीं है तो आप डायरेक्ट कोयला भी खाली कटोरी में डाल के रख सकते हैं। तो अब इसको हम डाल देंगे इस अपनी चिकन में और इसके ऊपर से हम इसमें डालेंगे देसी घी। हाँ, देसी घी ही डालिएगा, उसका फ्लेवर, उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो देखिए घी डालते ही ये कितने अच्छे से स्मोक करना शुरू हो गया है। तो अब इसका स्मोक निकल ना जाए इसलिए फटाफट से हम वापस इसको ढक देंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा देर के लिए हम इसको इसमें नहीं रखेंगे, वरना जो कोयले की कड़वाहट है वो भी हमारे चिकन में आ सकती है। तो देखिए तीन मिनट बाद ही मैंने इसको खोल दिया है और बहुत अच्छे से फ्लेवर आ चुका है हमारे पूरी सब्ज़ी में, पूरे चिकन में अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ चुका है, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो चलिए हमारा चंपारण चिकन बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसमें ऊपर से डालिए कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया, जो कि मेरे पास तो अभी अवेलेबल नहीं था तो मैंने ये नहीं डाला है, क्योंकि ये पुरानी शूट की हुई वीडियो है, उस वक्त पे धनिया नहीं था मेरे पास। तो चलिए हम इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो हम इसे सर्व करेंगे हमारे ट्रेडिशनल अंदाज़ में, यानी कि मिट्टी के बर्तन में। आप किसी भी बर्तन में इसको सर्व कर सकते हैं, टेस्ट बदलने वाला नहीं है। ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही जूसी बनता है। और देखिए ना भूनने की टेंशन, ना इसको ज़्यादा देर पकाने की टेंशन, ना बीच-बीच में चलाने की टेंशन, एक बार बना दिया और बस ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही डिलीशियस बनता है। तो आप इसको सेम प्रोसेस के साथ ही आप इसको मटन के साथ भी बना सकते हैं। हाँ, मटन में प्याज थोड़े ज़्यादा पड़ते हैं, बट मेरे घर में चिकन ज़्यादा पसंद किया जाता है, इसलिए इसको मैंने चिकन के साथ बनाया है। तो आप इसे एंजॉय करें गर्मा गर्म रोटी, नान, लच्छा पराठा या फिर राइस के साथ। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप इस रेसिपी को कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताएं। तो गाइज़ अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। मैं आपकी दोस्त जैजी आपसे फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.